दोस्तों अगर आप भी macbook प्रो यूज़र हो या फिर macbook एयर आप यूज़ कर रहे हो जो M1 chip one के साथ में आता है, उसमें पता है कि आपको दो ही थंडरबोल्ट पोर्ट मिलता है यूएसबी टाइप सी वाला। आप इसमें अपनी पेन ड्राइव्स को नहीं कनेक्ट कर सकते हो, आप इसमें एसडी कार्ड नहीं लगा सकते हो, आप इसमें जो एचडीएमआई केबल को कनेक्ट नहीं कर सकते हो। तो न्यू मैकबुक्स में ऐसे आपको दो ही जो है थंडरबोल्ट पोर्ट देखने को मिलता है। अब जरूरत है कि आप जो है एक मल्टीमीडिया हब लो जिससे आप अपने एक्सटर्नल डिस्प्ले, अपने यूएसबी पेन ड्राइव वगैरह को जो है कनेक्ट कर पाओ। तो ऐसे मार्केट्स में दोस्तों काफ़ी सारे ऐसे मल्टीमीडिया हब्स अवेलेबल हैं। जैसे मेरे पास में एक है अल्ट्रा प्रो लिंक की तरफ से आने वाला मल्टीमीडिया हब। इसमें आपको यूएसबी के थ्री पोर्ट मिलते हैं, यूएसबी 3.0 वाले, और एक आपको ईथरनेट का पोर्ट मिलता है। अब मेरे को इस लैपटॉप के साथ में ये जो है फ्री मिला था। अब इसमें प्रॉब्लम ये है, और इसी के जैसे मार्केट में आपको बहुत देखने को मिल जाते हैं जो हीटअप बहुत ज़्यादा करते हैं। मतलब मैं इसमें सिर्फ दोस्तों माउस का रिसीवर लगाता हूं और पाँच मिनट के अंदर में इतना ज़्यादा हीट हो जाता है कि आप इसको हाथ में पकड़ नहीं सकते हो, और ये आपके macbook के लिए भी डेंजर हो सकता है या फिर जो डिवाइस आप इससे कनेक्ट कर रहे हो उसके लिए भी ये डेंजर हो सकता है। तो आप अल्ट्रा प्रो लिंक को बिल्कुल भी बाय मत करिए। इसी जैसे मार्केट में आपको बहुत सारे मल्टीमीडिया हब्स देखने को मिल जाते हैं जो सस्ते होते हैं, तो सस्ते के चक्कर में बिल्कुल आप मत पड़िए, अदरवाइज आपका macbook जो है खराब हो सकता है या फिर जो डिवाइसेस आप इससे कनेक्ट कर रहे हो वो खराब हो जाती हैं हीट की वजह से। ऐसे में दोस्तों मेरे पास में है एक Belkin की तरफ से आने वाला मल्टीमीडिया हब। अब ये जो Belkin है इसको एप्पल खुद रिकमेंड करता है, खास करके अगर आप यूएस वगैरह की एप्पल की साइट ओपन करोगे तो वहां पर एप्पल खुद से ही Belkin के ये जो दोस्तों जो मल्टीमीडिया हब्स है उनको सेल करता है। अब मेरे पास में Belkin का six in one multimedia hub है। अब यहाँ पर क्या क्या पोर्ट्स आपको देखने को मिलते हैं उनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। इसमें एक एचडीएमआई का पोर्ट मिलता है, आप इससे जो है 4K की 30 FPS की वीडियो जो है एक्सटर्नल मॉनिटर में देख सकते हो। यहाँ पर यूएसबी 3.0 के दो पोर्ट मिल जाते हैं, एक आपको एसडी कार्ड का पोर्ट मिलता है बड़ा वाला जो कैमरे में लगता है उस तरह का आपको यहाँ पर एसडी कार्ड का एक पोर्ट मिल जाता है, और एक दोस्तों आपको पीडी का पोर्ट मिलता है, पावर डिलीवरी। मतलब कि जैसे एक पोर्ट अगर आप ये लगा देते हो अपने लैपटॉप में तो एक पोर्ट आपका तो टाइप सी वाला बिजी हो गया, तो वो काम यहाँ से हो जाएगा। मतलब कि आप अपने चार्जर को डायरेक्ट यहाँ पर कनेक्ट करो तो आपका macbook भी चार्ज हो जाएगा। इससे 60 वाट तक की दोस्तों पावर डिलीवरी पॉसिबल है। तो आपका जो लैपटॉप है, मेरे पास में macbook प्रो M1 वाला है तो 61 वाट चार्जर के साथ में आता है, तो आराम से मैं इसी पोर्ट से अपने macbook को चार्ज कर सकता हूँ। और यहाँ पर आपको एक ईथरनेट का पोर्ट मिलता है जो फाइव जी बी पी एस के आसपास शायद से ये स्पीड जो है आपको दे सकता है। तो ये जो दोस्तों हब मिलता है इसको मैं तकरीबन पाँच से सात दिन से यूज़ कर रहा हूँ लगातार, और इसमें जो है मैं एक एक्सटर्नल डिस्प्ले भी कनेक्ट किया हूँ एचडीएमआई से। इसमें एक मेरा माउस का रिसीवर भी ऑलवेज कनेक्ट रहता है। एक मेरा दोस्तों जो है एसएसडी है जो सैमसंग की तरफ से आती है टी सेवन, वो मैं इससे कनेक्ट करके रखता हूँ टाइप सी से। और यहाँ पर कभी कभार एक जो स्लॉट बचता है यूएसबी वाला, इसमें मैं अपने माइक को कनेक्ट कर देता हूँ। तो बिल्कुल ये बिजी रहता है पूरे दिन, पाँच से छः दिनों से मैं यूज़ कर रहा हूँ और इसमें हीट वाली कोई भी मेरे को प्रॉब्लम नहीं मिली। बस हल्का सा ये गर्म होता है, हल्का सा गर्म होगा लेकिन हीटअप नहीं करता है, और ये बहुत ज़्यादा सेफ है आपके macbook के लिए या फिर जो डिवाइसेस आप इसमें कनेक्ट करते हो उनके लिए भी ये सेफ होने वाला है। तो जब भी दोस्तों आप बाय करो तो Belkin का मैं आपको रिकमेंड करूंगा। मार्केट के अंदर में हनीवेल के भी हैं और बहुत सारे हैं। जैसे मैं ऑफलाइन ट्राई किया कि Belkin का बाय कर लूँ, लेकिन ऑफलाइन मार्केट में है नहीं, क्योंकि दोस्तों जो ब्रांडेड चीज़ें होती हैं उनमें दुकान वालों को प्रॉफिट कम होता है, इसलिए वो सारे लोकल ब्रांड्स रखते हैं। उनको फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका macbook ख़राब हो या फिर जो डिवाइस आप इससे कनेक्ट करोगे वो ख़राब हो, उनको सिर्फ बेचने से और प्रॉफिट से मतलब होता है। तो मैंने फिलहाल इसको अमेजोन से बाय किया, क्योंकि मैंने ऑफलाइन कोलकाता में बहुत जगह पे ट्राई किया, बहुत बड़े बड़े स्टोर्स पे ट्राई किया, Belkin का ये मल्टीमीडिया हब किसी के पास नहीं है। हनीवेल दे रहे हैं या फिर अल्ट्रा प्रो लिंक मेरे को दे रहे हैं, जो मैंने आपको दिखाया था कि बहुत ज़्यादा हीट होता है। पोर्ट्रॉनिक्स के मेरे को मल्टीमीडिया हब मिल रहे हैं, लेकिन मैं इतना आप इस बार डिसाइड कर लिया था कि लेना है तो Belkin का ही लेना है, भले कितना ही लेट हो और कितने ही पैसे मेरे लग जाएं। तो फिलहाल इसकी जो दोस्तों जो प्राइस है अमेजोन के ऊपर में 6700 से लेके 7200 या फिर 400 रुपीज़ के आसपास फ्लैक्चुएट होती रहती है, और मेरे को करंटली ये दोस्तों 7000 रुपीज़ में ही मिला है और मैं इससे पूरा का पूरा सेटिस्फाइड हूँ। अब मैं आपको थोड़ी सी इसकी स्पीड वगैरह टेस्ट करके दिखा देता हूँ, मॉनिटर कनेक्ट करके दिखा देता हूँ किस तरह से ये Belkin का जो हब मल्टीमीडिया हब है काम करता है। एक बात और मैं आपको बता दूं कि इस मल्टीमीडिया हब में आपको 2 ईयर की वारंटी आती है, और वारंटी कैसे होगी, बेसिकली ये रिपेयर नहीं होगा, इनके सर्विस सेंटर में लेके जाओ वो रिप्लेस करके आपको नया दे देंगे। तो 2 ईयर की आपको इंटरनेशनल वारंटी Belkin के इस मल्टीमीडिया हब के साथ में देखने को मिल जाती है। और आपको इसका बेस्ट बाय लिंक मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप जब भी मल्टीमीडिया हब लीजिए आप जरूर से इसको बाय कर लीजिए। Belkin का मैं आपको 100% रिकमेंड करूंगा। अदरवाइज अगर आप ऐसे छोटे-छोटे सस्ते प्रोडक्ट्स को बाय करोगे तो आपके macbook के लिए ये, ये खतरा हो सकता है और आप ज़्यादा दिन इनको यूज़ नहीं कर पाओगे। 100% आप चेंज करोगे तो उस केस में आपके पैसे भी ज़्यादा बर्बाद होंगे। तो एक ही बार पैसा लगाइए और Belkin का आप मल्टीमीडिया हब ये ले सकते हैं या फिर दूसरे भी आते हैं। आपको मैं एक दो मल्टीमीडिया हब्स के लिंक जो है वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो फटाफट इसको कनेक्ट करते हैं अपने मैक के साथ में और देखते हैं दोस्तों कि किस तरह से ये परफॉर्म करता है। अभी दोस्तों जैसे मैंने इस हब को Belkin को अपने लैपटॉप के साथ में कनेक्ट कर दिया है और यहाँ पर मेरे पास में एक एसएसडी है सैमसंग की T7 और मैं इसको कनेक्ट करता हूँ दोस्तों इसके टाइप सी वाले पोर्ट में, जिससे मैं आपको इसकी स्पीड वगैरह थोड़ा बहुत दिखा सकूँ कि क्या रीड एंड राइट स्पीड मिल रही है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो है पावर अप हो चुकी है। राइट स्पीड को टेस्ट करता हूँ, आप देख सकते हो कि यहाँ पर क्या रिजल्ट निकल कर आता है और ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। मैं इसके चाहे टाइप सी से इसको कनेक्ट करूँ या फिर डायरेक्टली मैं इसके एक थंडरबोल्ट पोर्ट में लगाऊँ, स्पीड मेरे को ऑलमोस्ट वैसे ही देखने को मिलती है। तो अभी आप देख सकते हो कि जो यहाँ पर राइट स्पीड है वो 303 Mbps की मिल रही है मेरे को, और जो मेरे को यहाँ पर रीड स्पीड है वो दोस्तों 295 Mbps की देखने को मिल रही है। आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो स्पीड है वो काफ़ी सही मिल रही है और मैं डायरेक्टली दोस्तों इस SSD से इस हब के थ्रू डायरेक्ट एडिटिंग कर सकता हूँ 4K FCP में और इसके साथ मैं बहुत सारे काम कर सकता हूँ, तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर मैं अगर अपना जो है एक्सटर्नल मॉनिटर कनेक्ट करता हूँ इससे तो वो भी काफ़ी सही से कनेक्ट हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों भी दूसरा डिवाइस मैं कनेक्ट करता हूँ जो मेरा एक्सटर्नल कीबोर्ड एंड माउस है, उसको भी मैं इसके यूएसबी से कनेक्ट कर लेता हूँ, जिससे मैं वो भी आपको दिखा पाऊँ। तो ये जितने भी पोर्ट्स यहाँ पर दिए हैं, अगर आप सबको एक साथ यूज़ करते हो तो भी कोई दिक्कत आपको होने वाली नहीं। तो ये मेरा माउस है और अभी आप देख सकते हो मैं यहाँ पर कर्सर से कुछ काम कर रहा हूँ, तो ये काम भी हो रहा है, मतलब ऐसा कोई दिक्कत आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलने वाला है। तो ये सारे फीचर्स काफ़ी बढ़िया से काम कर रहे हैं, कोई दिक्कत आपको यहाँ पर होने वाली नहीं है। तो ये जो हब है हंड्रेड परसेंट मैं आपको रिकमेंड करूँगा, आप इसको बाय भी कर सकते हो। आपको इसका लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आपके ज़्यादा पैसे वेस्ट ना हो इसलिए मैं आपको Belkin का 100% दोस्तों रिकमेंड करूंगा। और ये एप्पल से भी सर्टिफाइड है, तो आपको ये बात भूलनी नहीं चाहिए कि अगर एप्पल कुछ भी दोस्तों अपने साइट पर सेल करता है तो ऐसे नहीं सेल करता है। और ये जो Belkin का हब है दोस्तों, ये M1 के लिए भी कंफर्टेबल है। मतलब कि मैंने कस्टमर केयर से बात किया था इसको बाय करने के पहले, क्योंकि कुछ लोग बोल रहे थे कि कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो कस्टमर केयर ने चेक करके मुझे बोला कि हाँ ये M1 के लिए भी कंफर्टेबल है, आप इसको बाय कर सकते हो, कोई दिक्कत आपको M1 वाले लैपटॉप्स में देखने को नहीं मिलेगी। तो अगर आप भी दोस्तों इसी तरह का कुछ हब जो है वो यूज़ करना चाहते हैं या फिर आप लेना चाहते हैं तो इस तरह के आप सस्ते वाले बिल्कुल भी मत लीजिए, आप जो है Belkin का ये ले सकते हो। अदरवाइज दोस्तों अगर आपको सिर्फ जो है यूएसबी पोर्ट की जरूरत है, आपको एक माउस कनेक्ट करना है या फिर आपको कभी पेन ड्राइव कनेक्ट करनी है, तो इस तरह के एक ओटीजी आपको इस तरह का एडेप्टर मिलता है। ये आपको लोकल मार्केट में पचास साठ रुपए का मिल जाएगा। कुछ बेस्ट के मैं लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। काफ़ी दिनों तक दोस्तों मैं अपना एक्सटर्नल माउस ही कनेक्ट करता था, मतलब इस डोंगल के थ्रू इस तरह से, तो मैं इसी को यूज़ करता था। ऐसे मैंने दो खरीद लिया था, लेकिन जैसे काफ़ी बार प्रॉब्लम आती है कि एक माउस कनेक्ट कर लिया, फिर उसके बाद में मेरे को हार्ड डिस्क कनेक्ट करनी हुई या फिर मेरे को माइक कनेक्ट करना हुआ, तो इस वजह से मैंने इस Belkin का लिया है। अगर आपका नॉर्मल यूज़ है, आपको सिर्फ एक ही पोर्ट का यूज़ करना है, चाहे आपको कभी पेन ड्राइव यूज़ करनी है या कभी इस तरह का आपको माउस कनेक्ट करना है, कीबोर्ड कनेक्ट करना है, सिर्फ आपको एक ही पोर्ट की जरूरत है, तो इस तरह का आप जो है ले सकते हो कन्वर्टर। ये आपको ईजिली आपको लोकल मार्केट में भी मिल जाएगा। मैं आपको लिंक भी दे रहा हूँ, आप वहाँ से भी परचेस कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको भी अपने macbook के लिए कुछ इस तरह से एक अच्छा हब लेना है तो Belkin का आप बाय कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट मैं रिकमेंड करूंगा आपको। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करो कुछ इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।